तो भाई अगर आप 18000 की प्राइस पर एक दमदार खतरनाक smartphone खरीदना चाहते हो तो ये बिल्कुल सही टाइम है। इस टाइम पर आपको 18000 की प्राइसिंग पर काफी दमदार smartphone मिल जाएंगे। दोस्तों 18000 की प्राइस वाले फोन के बारे में आपको कोई भी नहीं बताता है, पर मैं जानता हूं कि आप में से काफी सारे यूजर्स का बजट 18000 होगा। तो भाई वैसे तो आपको 18000 में काफी सारे फोन मिल जाएंगे, पर हर smartphone सभी के लिए अच्छा नहीं होता। और अगर आपको भी तलाश है 18000 वाले सबसे खतरनाक smartphone की, जिससे आप लैग फ्री गेमिंग कर पाएं और गेमिंग को फ्लेक्सिबल बनाने के लिए सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी मिल जाए और smartphone को ड्यूरेबल बनाने के लिए बड़ी बैटरी मिल जाए और हाई कैमरा क्वालिटी मिल जाए। और अगर इन सभी पावरफुल स्पेक्स वाले smartphone आपको चाहिए तो आज मैं आपको 18000 वाले 3 सबसे सुपर डुपर smartphone के बारे में बताने वाला हूं। And if you want a 5G smartphone under 18000 तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। So don't waste your time, जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहें और इस तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करना और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे मैं जब भी वीडियो डालूं आपको उसका अपडेट तुरंत ही मिल जाए। दोस्तों आपने काफी सारी वीडियो देख रखी होंगी और उन सब में अलग-अलग ओपिनियन आपको मिला होगा, पर मैं आपको गारंटी देता हूं कि मैं आपको 18000 के 3 सबसे खतरनाक smartphone के बारे में बताने वाला हूं। तो बात कर लेते हैं तीसरे नंबर के smartphone की, जिसका नाम है Realme Narzo 30 Pro 5G। Guys if you need a 5G phone under 18000 then Realme Narzo 30 Pro 5G is one of the best smartphone for you. वैसे तो अभी के मार्केट में Oppo A53s और Realme 8 सबसे सस्ते फोन है 15000 की रेंज पर, पर बात 18000 की प्राइसिंग की हो रही है तो इस प्राइस पॉइंट पर Realme Narzo 30 Pro 5G is best smartphone। तो अब नजर डाल लेते हैं इसके स्पेक्स पर। तो इसमें आपको 6.5 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है। वहीं गेमिंग के लिए 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट दिया गया है और वहीं कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन भी मिल जाती है। तो भाई डिस्प्ले की प्रोटेक्शन के साथ साथ फुल कंप्लीट पैकेज इसकी डिस्प्ले में आपको मिल जाएगा। काफी स्मूथनेस इसकी डिस्प्ले में आपको मिल जाएगी। और वहीं 5000 मेगाहर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए 30 वॉट का डार्ट चार्जर इन द बॉक्स मिल जाएगा, जो कि इस smartphone को 35 से 40 मिनट में फुल चार्ज करने वाला है। और साथ ही इसमें आपको बड़ी बैटरी भी मिल जाती है, जिसे आप लंबे टाइम तक यूज कर पाएंगे। और वहीं इसमें हाइब्रिड कार्ड स्लॉट का ऑप्शन देखने मिलता है, यानी एक सिम और एक मेमोरी कार्ड या फिर दो सिम इसमें आप यूज कर पाएंगे। और वहीं इसके मेमोरी कार्ड को आप दो सौ छप्पन जीबी तक एक्सपेंड कर पाएंगे। भाई 3.5 का ऑडियो जैक भी मिलता है और सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट और फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। और वहीं इसके दोनों स्लॉट डुअल 5G कनेक्टिविटी को सपोर्ट करते हैं, जो कि काफी अच्छी बात हो जाती है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कैमरा की। तो इसके बैक में आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप मिल जाएगा, जिसमें 48 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी लेंस देखने मिलेगा, जिसमें आपको सैमसंग की तरफ से जिसमें S five K G M one S T का सेंसर यूज किया गया है। तो भाई वैसे तो काफी बड़ा नाम हो जाता है, पर डिटेल में बताना मुझे अच्छा लगता है। और वहीं 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस दिया गया है। और वहीं फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का इन डिस्प्ले सेल्फी कैमरा देखने मिल जाता है। और इसके बैक कैमरे में आपको 10x तक का जूम देखने मिल जाएगा। और इसके बैक कैमरे से 4K video recording कर पाएंगे 30 FPS पर। तो भाई कैमरा परफॉर्मेंस इस SMARTPHONE की ठीक ठाक ही है, क्योंकि इतने बजट वाले SMARTPHONE में थोड़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी होनी थी, जो कि इसमें थोड़ी हल्की दी गई है। पर दोस्तों इसमें आपको MediaTek Dimensity 800U का पावरफुल चिपसेट मिल जाता है। और भाई इस SMARTPHONE से आप काफी सुपर लेवल की गेमिंग भी कर पाएंगे, काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस इस SMARTPHONE में आपको मिल जाएगी। और वहीं इसमें छह जीबी और आठ जीबी के दो रैम ऑप्शन और चौसठ जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी के दो बड़े रैम वेरिएंट ऑप्शन मिल जाते हैं। और वहीं इसके छह चौसठ का प्राइस हो जाता है सत्रह हजार रूपए। बट अगर आपका बजट आठ जीबी रैम वाले वेरिएंट का बन रहा है तब आप उसको परचेज कर सकते हैं, बट इससे आपकी प्राइसिंग थोड़ी सी और इंक्रीज हो जाएगी। तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दूसरे नंबर के SMARTPHONE की। और हमारी लिस्ट में नंबर दो पर आता है Redmi Note 10 Pro। Guys Redmi की नोट सीरीज Redmi की सबसे पॉपुलर सीरीज है और इस सीरीज को Redmi काफी पावरफुल स्पेक्स के साथ लॉन्च करता है। और इस SMARTPHONE में भी आपको काफी दमदार वाले स्पेक्स दिए गए हैं। तो अब नजर डाल लेते हैं इसके स्पेक्स पर। तो इसमें आपको 6.67 इंच की full H D plus super AMOLED display मिल जाती है और डिस्प्ले को प्रोटेक्ट करने के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। तो भाई इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, जिससे इसकी डिस्प्ले क्वालिटी काफी इंप्रूव देखने मिलेगी और काफी फ्लेक्सिबल डिस्प्ले इसमें आपको मिलने वाली है। और वहीं इसमें पावर के लिए पाँच हजार बीस मेगाहर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए तैंतीस वाट का fast charger in the box में मिल जाएगा। तो इसमें आपको काफी बड़ी बैटरी, काफी ड्यूरेबल बैटरी इसमें मिल जाती है, जिससे लंबे टाइम तक गेमिंग करने का मजा इसमें आप ले पाएंगे। और वहीं इसमें आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट का ऑप्शन देखने मिल जाता है, जिसमें आप दो सिम और एक मेमोरी कार्ड अलग से लगा पाएंगे। इसके कार्ड को आप पाँच सौ बारह जीबी तक भी एक्सपेंड कर पाएंगे। और भाई यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर भी दिए गए हैं, जिसमें आपको ऑडियो क्वालिटी भी काफी दमदार मिलने वाली है। और वहीं इसमें सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट और फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कैमरा की, जिसके बैक में आपको क्वाड कैमरे का सेटअप मिलेगा, जिसका मेन प्राइमरी लेंस होगा 64 मेगापिक्सल का और इसमें आपको सैमसंग का जी डब्ल्यू थ्री का सेंसर यूज किया गया है। और वहीं 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 5 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने मिल जाएगा। और वहीं फ्रंट में 16 मेगापिक्सल की सेंटर पंच होल सेल्फी कैमरा देखने मिल जाएगा। तो भाई कैमरा क्वालिटी इन दोनों ही SMARTPHONE में काफी जबरदस्त देखने मिल जाती है और इसके दोनों कैमरे से आप काफी अच्छे लेवल की पिक्चर्स क्लिक कर पाएंगे। बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो इसमें आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी का प्रोसेसर मिल जाता है, जो कि इस SMARTPHONE की परफॉर्मेंस को और भी दमदार बना देता है। काफी हाई क्वालिटी की परफॉर्मेंस इसमें आपको मिल जाएगी, काफी लैग फ्री गेमिंग इस SMARTPHONE से आप इजीली कर पाएंगे।
साथ ही इसमें आपको छह जीबी और आठ जीबी के दो रैम वेरिएंट ऑप्शन मिलते हैं और सिक्सटी फोर जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी के स्टोरेज ऑप्शन। और वह इसके छह एक सौ अट्ठाईस का प्राइस हो जाता है सत्रह हजार रुपए और आठ एक सौ अट्ठाईस वाले स्मार्टफोन का प्राइस है अट्ठारह हजार रुपए। तो आप अपने बजट के हिसाब से रैम वेरिएंट वाले किसी भी एक स्मार्टफोन को परचेज कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पहले नंबर के स्मार्टफोन की। तो हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर आता है Realme 8 Pro। तो भाई अट्ठारह हजार की प्राइसिंग पर ये सबसे खतरनाक स्मार्टफोन है और ये अट्ठारह हजार की प्राइसिंग पर एक अच्छा ऑलराउंडर स्मार्टफोन भी है, क्योंकि ये हर फील्ड में आपको एक सुपर डुपर परफॉर्मेंस भी दे देता है। तो बात करते हैं इस स्मार्टफोन के स्पेक्स की, तो इसमें आपको 6.4 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, जिसमें 60 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट दिया गया है। तो भाई इस बजट पर 90 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट तो होना ही था। साथ ही इसमें 5000 मेगाहर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए 50 वाट का dot charger in the box मिल जाएगा। तो भाई सुपर एमोलेड डिस्प्ले है और बैटरी भी आपको काफी अच्छी मिल जाती है। बात करें अदर फीचर्स की, तो इसमें आप ट्रिपल कार्ड स्लॉट का ऑप्शन देखने मिलता है, जिसमें आप दो सिम और एक मेमोरी कार्ड अलग से लगा पाएंगे और इसके मेमोरी कार्ड को दो सौ छप्पन जीबी तक भी एक्सपेंड कर पाएंगे। और दोस्तों एक अच्छी बात कि इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात हो जाती है। चलिए बात करते हैं इसके कैमरा सेंसर्स की, जिसके बैक में आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने मिलेगा और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने मिलेगा। और वहीं फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने मिल जाता है, जिसमें आपको सोनी I max 471 का सेंसर देखने मिलता है। तो भाई इसके दोनों ही कैमरा सेंसर्स में काफी अच्छे वाले सेंसर यूज किए गए हैं, जिससे आपको इसकी कैमरा क्वालिटी काफी क्लियर और अच्छी मिल जाएगी। और अगर आपको 18,000 की प्राइसिंग पर एक अच्छा कैमरा वाला स्मार्टफोन भी चाहिए, तब भी आप इसी स्मार्टफोन को देख सकते हैं। तो हो गया ना ये ऑलराउंडर स्मार्टफोन। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस की, जिसमें क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 720G का चिपसेट भी मिल जाता है। तो भाई फुली पैकेज इसमें आपको मिल जाएगा, काफी अच्छे वाली गेमिंग परफॉर्मेंस इसमें आपको मिलने वाली है। साथ ही इसमें छह जीबी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी का स्टोरेज मिलता है, जिसका प्राइस है अट्ठारह हजार रुपए। और साथ ही इसके आठ जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज वाला वेरिएंट भी मिलता है, जिसका प्राइस हो जाता है बीस हजार रुपए। तो आप अपने बजट के हिसाब से इन दोनों में से रैम वेरिएंट वाले स्मार्टफोन को परचेज कर सकते हैं। तो अगर आपका बजट फिक्स अठारह हजार ही है तो ये स्मार्टफोन सबसे अच्छा रहेगा, जिनको अच्छी कैमरा क्वालिटी, तगड़ी गेमिंग और अच्छी डिस्प्ले भी चाहिए। तो भाई ये थे अट्ठारह हजार की प्राइस वाले तीन सबसे बढ़िया स्मार्टफोन। तो आपको कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा हमें कमेंट में जरूर बताना। तो भाई अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज हमें कमेंट करके बताएं, और इस तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें और साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस जरूर करना। Thanks for watching.